नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाँच नई NOTIFICATION के बारे में, जिसमें राइटिंग कंपटीशन जो आपने दिया था उसका रिजल्ट के बारे में बात होगी और साथ में ऑनलाइन internship की गाइडलाइन काउंसलिंग की के ऊपर भी बात होगी। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy लेकर आया SSC Combat English Marathon जो होने वाला है 16 जनवरी 2022 को 12 बजे। 16 जनवरी 2022 को 12 बजे होने वाला है SSC Combat English Marathon, जिसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। 40 मिनट में 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप बांटी जा रही है। कोड का आपको इस्तेमाल करना है PC2021, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। PC2021 code का इस्तेमाल करके आपको SSC Combat देना है इंग्लिश मैराथन, जो कि होने वाला है 16 जनवरी 2022 को 12 बजे। ये आप Unacademy की ऐप पर भी और Unacademy की वेबसाइट दोनों पर दे पाएँगे। से 3 रैंक आने पर आपको 100% स्कॉलरशिप दी जाएगी Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर। 4 से 10 रैंक आने पर 75% स्कॉलरशिप, 11 से 50 रैंक आने पर 50% स्कॉलरशिप, 51 से 500 रैंक आने पर 25% स्कॉलरशिप और 501 से लेकर 1000 रैंक आते हैं तो 20% स्कॉलरशिप दी जाएगी Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर। तो PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए और Unacademy का SSC Combat जरूर दीजिए। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप प्रतिमा चौहान मैडम की क्लासेस को बिल्कुल Unacademy पर फ्री देख पाएँगे। Unacademy पर मैडम रोज लाइव होती हैं और रोज free classes लेती हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Special classes लेती हैं मैडम SSC रीजनिंग की, करंट अफेयर्स की, तो मैडम की क्लासेस को आप पूरा जरूर देखें Unacademy पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बिल्कुल free classes लेती है मैडम और PC2021 code का आपको इस्तेमाल करना है मैडम की क्लासेस को बिल्कुल फ्री देखने के लिए। तो PC2021 code का आपको इस्तेमाल करना है। Unacademy का आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए और आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिलेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहली अपडेट के बारे में बात करते हैं और डिसिप्लिन ऑफ साइकोलॉजी IGNOU के ब्रांच की तरफ से एक नई गाइडलाइन जारी की गई है। ऑनलाइन internship जो होने वाली है उसके लिए नई गाइडलाइन जारी की है। एमए सेकंड ईयर के जितने भी स्टूडेंट है, बीडीपी बीए साइकोलॉजी के जितने भी स्टूडेंट है, तो उनको इस गाइडलाइंस के आधार ही पर भी अब अपने ऑनलाइन internship कोर्स करना होगा। पूरे 7 पन्नों की पीडीएफ है, तो आप एमए और बीए साइकोलॉजी के जितने भी स्टूडेंट हैं, जब भी वो ऑनलाइन internship करें तो इसको फॉलो करना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। इसका जो पीडीएफ है पूरी की पूरी वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जहां पर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप अगर एमए या बीए साइकोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो इसको जरूर डाउनलोड करें। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर, सेकंड अपडेट के बारे में बात करते हैं और Aligarh regional centre induction meeting करवाने वाला है 15 जनवरी 2022 को। ऐसे सभी स्टूडेंट जो कि नहीं जानते कि इंडक्शन मीटिंग क्या है, तो जब आप नया एडमिशन लेते हैं IGNOU में, तो IGNOU किस तरीके से काम करता है, IGNOU में किस तरीके से असाइनमेंट सबमिट करवाए जाते हैं, थ्योरी एग्जाम कब होते हैं, किस तरीके से होते हैं, रीजनल सेंटर का क्या काम होता है, आपके स्टडी सेंटर का क्या काम होता है, आपको किस तरीके से अपने IGNOU में क्लासेस लेनी चाहिए, IGNOU में क्लासेस का शेड्यूल कब रिलीज़ किया जाता है, और भी जितने एडमिनिस्ट्रेटिव काम होते हैं, आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो उन सभी का जो जवाब है वो इंडक्शन मीटिंग में दिया जाता है। एक तरह से जब नया एडमिशन लेते हैं तो एक वो सब कुछ आपको बताते हैं कि IGNOU किस तरीके से पूरा फंक्शन करता है। तो जितने भी नए स्टूडेंट हैं वो इसको ज़रूर देखें। इसके अलावा मैंने इंडक्शन मीटिंग के ऊपर कई सारी वीडियो भी बनाई है कि इंडक्शन मीटिंग में क्या-क्या होता है, किस-किस चीज़ के बारे में बताया जाता है, तो आप सिंपली उसको भी देख सकते हैं। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और जो स्वामी विवेकानंद का राइटिंग कंपटीशन हुआ था उसके रिजल्ट के बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे, तो आप IGNOU की वेबसाइट पर उसका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। चाहे आप इसका यहीं पर से स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल पर इसकी पीडीएफ भी अवेलेबल होगी, वहाँ पर से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, या फिर IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे तो न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट पे इसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो ये वो रिजल्ट है जो कि नेशनल यूथ कंपटीशन जो हुआ था उसका ये रिजल्ट है। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। IGNOU री रजिस्ट्रेशन और IGNOU का ASSIGNMENT SUBMISSION, प्रोजेक्ट सबमिशन, इनकी सबकी लास्ट डेट जो है वो 15 जनवरी 2022 है। तो इसके बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछना चाहते हैं कि क्या इनकी लास्ट डेट एक्सटेंड होगी। इसके ऊपर ASSIGNMENT के ऊपर तो कल मैंने वीडियो भी बनाई थी, ASSIGNMENT SUBMISSION की, ऑनलाइन प्रोजेक्ट सबमिशन की और री रजिस्ट्रेशन, तीनों की जो लास्ट डेट 15 जनवरी 2022 है वो एक्सटेंड की जाएगी। पूरे चांसेस है कि ASSIGNMENT SUBMISSION की भी लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी जाए, आपका जो ऑनलाइन प्रोजेक्ट सबमिशन चल रहा है उसकी भी लास्ट डेट एक्सटेंड की जाए और री रजिस्ट्रेशन जो 15 जनवरी 2022 लास्ट डेट है जनवरी 2022 सेशन के लिए, उसकी भी लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाए। तो तीनों की लास्ट डेट को एक्सटेंड होने के चांसेस हैं। लेकिन फिर भी मैं आपसे कहूंगा कि अगर अभी भी आज 14 जनवरी 2022 है और कल 15 जनवरी 2022 है, दो दिन का आपके पास समय है। अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या ASSIGNMENT सबमिट करना चाहते हैं, ऑनलाइन प्रोजेक्ट सबमिट करवाना चाहते हैं, तो अभी ही करवा दीजिए, लास्ट डेट का आप वेट मत कीजिए, तो आप इनको जरूर कीजिए। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। आज IGNOU में 14 जनवरी 2022 को 3 बजे से लेकर 4:30 बजे तक ये लेक्चर्स जो हैं वो होने वाले हैं, जिसको आप देख सकते हैं। Process of innovation development and technology readiness level और commercialisation of lab technology and tech transfer, इनके लेक्चर्स होने वाले हैं जिनको आप देख सकते हैं अगर देखना चाहते हैं तो। साथ में IGNOU की तरफ से नया एमए का course, MA corporate social responsibility course भी चालू किया गया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसमें एडमिशन भी ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर।